Welcome to my channel dear learners. इस वीडियो में मैं आपको commercial bank के बेसिक फंक्शंस और किस तरह से commercial bank हमारे इकोनॉमी में मनी क्रिएट करता है ये बताऊंगी। बिना लेट किए इस वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। सबसे पहले हम देखते हैं कि bank के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, यानी bank क्या-क्या करती है। सबसे पहला जो काम होता है bank का वो क्या होता है, accepting deposits from public. Public से डिपॉजिट्स लेना, यानी पब्लिक से जमा के रूप में पैसे bank लिया करती है in the form of chequeable and non chequeable deposits. Chequeable और नॉन चेकेबल डिपॉजिट्स के फॉर्म में bank क्या करती है, पब्लिक से पैसे ले लिए करती है। और दूसरा काम जो bank करती है वो क्या करती है, advancing loans against same, sorry, advancing loans against some collateral, यानी कुछ कोलेट्रल, कोलेट्रल क्या होता है, जो, जो कि सामान हम bank के पास रखते हैं इन केस अगर हमको लोन लेना है तो उस सामान के अगेंस्ट हम bank से लोन ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल, हमने bank के पास अपने कुछ सोने या किसी ज़मीन की कागज़ को रखवा करके हमने bank से, अम, 40 लाख या 50 लाख रुपए का लोन ले लिया, तो हमने जो अगेंस्ट में रखा, जो सिक्योरिटी डिपॉजिट किया, यानी सिक्योरिटी के रूप में हमने क्या डिपॉजिट किया, ज़मीन के कागज़ या फिर सोने या फिर कुछ भी अपनी ऐसी प्रीसियस थिंग्स, ठीक है। तो ये जो हमने bank के पास रखवाए ये क्या कहलाता है, ये कोलेट्रल कहलाता है। तो इस तरह से bank का जो मेजर फंक्शन होता है वो दो ही काम होता है, पहला तो पब्लिक की पब्लिक से डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करना और दूसरा उनको लोन देना। LIC and post office are not a part of commercial bank. LIC और पोस्ट ऑफिस को हम commercial bank नहीं कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि एलआईसी जो होता है वो डिपॉजिट्स को एक्सेप्ट नहीं करता है। हम एलआईसी के ज़रिए सिर्फ लोन ले सकते हैं या फिर सिर्फ इंश्योरेंस करवा सकते हैं। और जो दूसरी चीज़ है कि पोस्ट ऑफिस भी commercial bank का पार्ट नहीं है, वो इसलिए क्योंकि पोस्ट ऑफिस में आप सिर्फ और सिर्फ डिपॉजिट्स कर सकते हैं, लोन नहीं वहाँ से ले सकते। तो इस कारण से एलआईसी और पोस्ट ऑफिस को commercial bank के अंडर इंक्लूड नहीं किया जाता है। commercial bank में दो, अ, दो फंक्शंस होना ज़रूरी होता है। पहला तो वो डिपॉजिट एक्सेप्ट कर रही हो और दूसरा डिपॉजिट के साथ साथ लोन भी ग्रांट कर रही हो। तो इस तरह से दो फंक्शन हो जाते हैं जिनकी बेसिस पे डिसाइड किया जाता है कि कौन सा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन commercial bank के अंडर आता है।
नेक्स्ट जो हम इस वीडियो में देखेंगे वो है कि bank किस तरह से मनी क्रिएट करती है। तो मनी क्रिएट कर को जानने के पहले हमें ये दो अजम्पशन को जानना पड़ेगा, यानी दो ऐसी चीज़ें माननी पड़ेगी। पहला जो अजम्पशन है वो ये है हमें मानना कि entire commercial bank entire commercial bank system is one unit, यानी जो पूरा का पूरा commercial bank है, ये सिस्टम जो है ये अलग-अलग bank को अलग-अलग तरीके से नहीं देखना है, एक नज़र से देखना है कि सारे bank जो है वो क्या है, एक ही यूनिट के हैं, ठीक है। All the payments are made through cheques, यानी जितने भी पेमेंट हो रहे हैं वो चेक्स में मेड किए जा रहे हैं, कैश में नहीं हो रहा है। चाहे तो वो चेक्स में हो रहे हैं या अकाउंट ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं, ठीक है, बट कैश नहीं हो रहा है, ऑनलाइन ट्रांसफ़र किया जा रहा है, चेक्स में किए जा रहे हैं, पर कोई भी जो चीज़ें हो रही हैं, कोई भी जो ट्रांजैक्शन हो रहा है, विड्रॉल या डिपॉजिट्स हो रही हैं, या फिर सिर्फ पेमेंट्स, सिर्फ पेमेंट्स की बात की जा रही है, सॉरी, सिर्फ जो पेमेंट्स हो रहे हैं वो क्या कहाँ हो रहे हैं, वो या तो चेक्स में हो रहे हैं या ऑनलाइन हो रहे हैं, मीन्स कैश का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, यानी कैश को नहीं रखना है, ठीक है। bank में दो अजम्पशन हमने माने, पहला कि सारे यूनिट एक हैं, सारे commercial bank एक हैं, और दूसरा कि जितने भी पेमेंट्स हो रहे हैं वो किस में हो रहे हैं, चेक्स में हो रहे हैं। ना अब हम देखते हैं कि किस तरह से bank जो है वो पैसा क्रिएट करती है, कैसे bank पैसा लेती है और इंटरेस्ट, सॉरी लोन देती है। जैसे मान लो चार राउंड में हम देखेंगे, पहला, पहला जो राउंड है उसमें ये है कि एक पर्सन है, हाँ, उसकी जो डिपॉजिट्स है वो वन थाउजेंड रुपये की है। इनिशियल डिपॉजिट्स bank में कितना हुआ, एक हज़ार रुपये का हुआ, ठीक है। bank क्या करती है कि bank में जब एक हज़ार रुपये जमा हुए तो bank उन एक हज़ार के एक हज़ार रुपये का को लोन नहीं दे देती है। bank क्या करती है, उस एक हज़ार रुपये को दो पार्ट में डिवाइड करती है। पहला पार्ट कि वो उसका कुछ रेशियो अपने पास रख लेती है, कुछ पैसे वो अपने पास रख लेती है, और दूसरा वो लोन देती है। तो यहाँ क्वेश्चन ये उठता है कि वो पैसे को अपने पास क्यों रखती है एज अ कैश रिजर्व। तो वो पैसे को अपने पास इसलिए रखती है क्योंकि हम bank में पैसा जमा करते हैं तो कभी-कभी कैश भी तो निकालते हैं, एटीएम मशीन में गए, एटीएम स्वाइप किया और कैश निकाल लिया, हम ये भी तो करते हैं ना। तो क्या इस पैसे को लेने के लिए हमने तो कैश निकाला, तो bank को कुछ कैश अपने पास भी तो रखने हैं। अब वो कुछ परसेंट ही क्यों रखती है, क्योंकि ये आरबीआई डिसाइड करती है, हमारी रिजर्व bank ऑफ इंडिया ये डिसाइड करती है कि हर bank को कितना परसेंट या कितना रेशियो अपने डिपॉजिट्स का कैश में रखना है, ठीक है, या कैश रिजर्व में रखना है।
और ये कुछ ही परसेंट इसलिए रखा जाता है क्योंकि सिर्फ आप ही तो bank में नहीं पैसा जमा कर रहे हैं ना, करोड़ों लोग bank में पैसा जमा कर रहे हैं और ज़रूरी तो नहीं कि करोड़ों के करोड़ों लोग एक ही समय पे सारे पैसे अपने निकाल ले bank से। ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता है। कभी किसी ने निकाला, कभी किसी ने नहीं निकाला। तो जिस वजह से ये कुछ परसेंट ही bank के लिए काफ़ी होता है और बाकी पैसे का वो क्या करती है, लोन ग्रांट कर देती है। अब फिर यहाँ एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो bank ने जो लोन दिया वो कैश में नहीं दिया। ऐसा तो नहीं आप bank लेने, लोन लेने गए एक लाख रुपए का और bank ने आपको एक लाख रुपए कैश पकड़ा दिया, ऐसा होता है? ऐसा नहीं होता है। bank क्या करती है, आपके अकाउंट को क्रेडिट कर देगी लोन से, ठीक है, कि आपने इतना लोन दिया, आप, आपको वो कैश नहीं देगी, क्योंकि हमने अजम्पशन में पढ़ा कि कैश का इन्वॉल्वमेंट कहीं पे भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से bank के अब टोटल कितने डिपॉजिट्स हो गए, एक हज़ार पहले की डिपॉजिट, ठीक है, ये एक हज़ार पहले की डिपॉजिट प्लस लाइबिलिटी इसकी ये आठ सौ रुपये की और बढ़ गई। एक हज़ार उसकी जो डिपॉजिट थी पहले की वो भी तो bank के लिए लाइबिलिटी ही है ना, एक हज़ार डिपॉजिट है, जनता का डिपॉजिट है जो कि bank को बाद में लौटाना है, ठीक है। तो वो bank के लिए क्या है, लाइबिलिटी है, bank को कभी ना कभी उस चीज़ को लौटाना है। प्लस उसने आठ सौ रुपये का लोन भी दे दिया, तो अब लोन दे दिया तो ये भी तो उसको लौटाना ही है, ठीक है, ये भी तो उसको लौटाना ही है। तो अब टोटल जो लाइबिलिटी हो गई कितनी हो गई bank की, अठारह सौ की हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर हम आठ सौ लेके चलते हैं, ये आठ सौ रुपये का जो इसने लोन दिया, अभी लोन इसने क्या कैश में तो नहीं दिया है, ये कैश तो अभी तक bank के पास है ही, आठ सौ रुपये का इसने कैश तो रखा ही है। अब bank क्या करती है, अगेन इस आठ सौ रुपये में से कुछ रेशियो रिजर्व रख देती है। क्या रख देती है, अपना कैश रिजर्व के नाम पे कुछ पैसे हटा देती है और बाकी का पैसा जो बच गया उसको bank फिर से लोन दे देती है। उसको bank क्या करती है, अगेन उस पैसे का फिर से लोन दे देती है। अब bank का क्या हो गया, bank ने अब छः सौ चालीस रुपये का लोन और दे दिया। फिर bank ने यहाँ कैश नहीं दिया, bank के पास अभी भी छः सौ चालीस रुपये कैश हैं क्योंकि उसने सिर्फ अकाउंट क्रेडिट ही किया है, उसने कैश दिया नहीं है लोन के नाम पे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है कि bank ने अभी कैश का इन्वॉल्वमेंट कहीं भी नहीं किया है, छः सौ चालीस रुपये उसके अपने भी पॉकेट में पड़े हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो चीज़ है वो क्या है कि bank अब अगेन इन छः सौ चालीस रुपये का कुछ पार्ट रिजर्व में रखेगी और जो बच गए उसको फिर लोन दे देगी। तो इस तरह से करते करते एक समय आता है कि जितना bank का इनिशियल डिपॉजिट होता है उसका चार गुना bank कमा ली इस केस में, ठीक है। bank इस केस में चार गुना लोन दे दी। देखो लास्ट में आप देख रहे होगे कि इस केस में लास्ट में आप यहाँ पे देखिए कि bank ने कितना कमा लिया, चार हज़ार रुपये का लोन कमा लिया। लास्ट केस में लास्ट लास्ट तक आते आते bank ने पाँच हज़ार रुपये का डिपॉजिट्स हो गया और फिर हज़ार रुपये उसने रिजर्व में रख दिए और इस तरह से bank का टोटल जो डिपॉजिट्स हो गया वो चार हज़ार रुपये का उसने लोन दे दिया। तो इस तरह से अब bank के पास एक रुपये भी नहीं बचा। क्यों नहीं बचा? अब वो फिर से इस चार हज़ार रुपये का नहीं करेगी, क्योंकि उसको कितने डिपॉजिट्स हुए थे टोटल, टोटल उसके जब एक हज़ार के प्राइमरी डिपॉजिट्स हुए थे, कैश तो bank को एक ही हज़ार मिला था ना, बाकी तो वो क्रेडिट कर रही थी अकाउंट पे। और अब उसने इस केस में कैश रिजर्व एक, एक हज़ार रुपये रख लिया, कैश रिजर्व यानी पूरा का पूरा कैश एक हज़ार रुपये का रख लिया, इसलिए अब वो चार हज़ार को अगेन लोन नहीं देगी, क्योंकि अब उसके पास कुछ कैश बचा ही नहीं। तो इस तरह से bank ने क्या किया, चार गुना पैसा कमा लिया। अब इस पे आपका वो इंटरेस्ट खाएगी, लोन पे इंटरेस्ट आएगा और उस इंटरेस्ट जो आएगा कुछ पार्ट उसका वो डिपॉजिट्स में दे देगी अपने डिपॉजिटर्स को, और जो पैसा बचेगा वो अपने एम्प्लॉयज़ में बांटेगी और प्रॉफिट कमाएगी। तो इस तरह से bank जो होती है फंक्शन करती है। अब यहाँ पे ये एक बात आता है कि ये जो कैश रिजर्व bank बनाती है ये किस बेसिस पे बनाती है, यानी ये जो परसेंटेज फिक्स किया जाता है ये किस बेसिस पे किया जाता है। तो आरबीआई एक रेशियो डिसाइड करती है, उसी रेशियो पे, उस रेशियो कहा जाता है एलआरआर यानी लीगल रिजर्व रेशियो। उसी रेशियो के अकॉर्डिंग bank जो है ये डिसाइड करती है कि कितना परसेंट उसको अपने डिपॉजिट का कैश रिजर्व में रखना है, ठीक है। जैसे इस केस, केस में आप देख रहे हैं कि ट्वेंटी परसेंट कैश रिजर्व वो रख रही है, तो इसी से डिसाइड होता है कि bank कितना जो है वो कमा सकती है, कितना गुना पैसा कमा सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ एक हज़ार रुपये उसका डिपॉजिट हुआ।